महाराज की धर्ती में एक संत पैदा हुए थे तुकाराम सभी लोग जानते होंगे बड़ी भक्ति उनकी प्रचिलित है तुकाराम महाराज के कुटिया में आग लग गई आग लगने के बाद तुकाराम महाराज देखे की कुटिया में आग लगी है तो जितना कुटिया का सामान था सब बाहर जो रखा हुआ था उसको भी फेक दिये और तंबूरा ले करके नाच नाच के गाने लगे बोले आज भगवान की कृपा हो गई है अगने देवता खुश हो गए आज तो भोजन करने के लिए चले आए सारा धन खा गए अब जितनी संपत्ति थी सारी जला डाले कुठिया में कोई भी सामान नहीं छोड़ा सारा धन जल गया कुछ नहीं बजा तो गाउं के लोगों ने सरपंच लोग सब मिल करके मेटिंग कर लिए गाउवाले बोले ये बाबा पागल हो गया है सारी संपत्ति गाउं से इकठथा करता है और इकठथा करके सब जला डालता है आज के बाद इस बाबा को कोई भोजन नहीं देगा सभी गाउं को लोगों ने मीटिंग किया सरपंच बोला जो बेक्ती इसको मदद करेगा इस बाबा को भोजन देगा उसको गाउं से वहिस्कित कर दिया जाएगा तो डरके मारे गाउंवाले कोई नहीं कुछ ले करके आए थंडी का महीना था महराज रात के समय में वहीं पर पड़े थे अरात्री का समय था धन्ठंड से ठिठूरने लगे तडपने लगे तो भगवान गोमने लगे रात को रुकमिली जे ने पूछा प्रभू आप गोम रहे हैं क्या बात है आपको चैन नहीं है नीद नहीं आ रही भगवान कहे रुकमिली प्रत्वी लोक में एक भगत भाव भी भोर हो करके भक्ती में नाचने लगा गाउं के लोगों ने उसको अन जल देना बंद कर दिया और वो ठंड में बिना कपड़े के पड़ा है अगर रात में उसकी रक्षा करने के लिए नहीं गया तो वो मर जाएगा रुकमिली जी ने कहा क्या आपका इतना बड़ा परमभक्त है सारी संपति जला डाला उसकी रक्षा कैसे करेंगे भगवान रुकमिली जी से कहने लगे ऐसी भक्त की रच्छा और दर्सन करने के लिए हमें खुद जाना पड़ेगा भगवान गरुन पर समार हुए बैकुंठ लोग से चले रुकमिली जी ने कहा प्रभू जब ऐसा भक्त है तो हमें भी दर्सन करना चाहिए रुकमिली जी के साथ में भगवान महाराश्च की धर्ती पर पहुँच गए रुकमिली जी के साथ में आए तुकाराम महाराज वहीं पर सोय थे सोते सोते उनकी पूरी कुटिया बना डाले और भगवान जब अपने हाथों से कुटिया बनाए तो वो air condition कुटिया हो गई air condition कुटिया बनाके चले गए ठंडी में गरम रहे, गर्भी में ठंड रहे वातान कूलित कुटी बना दिए अब सबेरे सबेरे जब लोगों के नीद खुली कुटिया में सारा सामान भराव कुटिया कंडिसन तयार तो सब लोग गाउं के इकठा हो गए और मीटिंग करना शुरू कर दिये बोले ये बाबा चमतकारी है ये कहीं कंट्रेक्ट रखता है दर उदर जिकुद बिवस्ता किया होगा और रात में कंट्राक्ट दे करके कुटी बनवा डाला तो उनसे पूछेने लगे तो वहाँ के सरपंच ने कहा कि जैसा तुम्हारा कुटी है वैसा कुटी हमारा नहीं है और मैं इस नगर का राजा हूँ मेरी कुटी है ऐसी होनी चाहिए जैसी आपकी है बताओ कौन बनाया है महराज बोले कि हमको पता ही नहीं कौन बनाया है बोले उसका पता बताओ हमको जिसने बनाया हो इसी परकार की कुटी है मैं उससे बनवाओंगा तो तुकाराम ने कहा कि उसकी कुटिया उससे जैसे मेरी जैसी कुटिया बनवाने के लिए मेरे जैसे बनना बढ़ेगा मेरी जैसी कुटिया बनवाने के लिए मेरे जैसे बनना बढ़ेगा बोले क्या बात? बोले जैसा कलेजा मेरा है तेरा जिगर है क्या? आई मौज फकीर की दिया जो बड़ा फूग तो जिस प्रकार से मैंने जो बड़ा फूग दिया है तुम्हारी आउकात है क्या घर में आग लगा के देखो आपकी हिम्मत है आग लगा सकते हो मैंने अपनी कुटिया में आग लगाया है मैंने अपने हाथों से अपने धन को जलाया है आप अपने धन को जला सकते हैं आप धन जलाने से पहले अटैक में चले जाएगे संत फकीर को कोई फरक नहीं पड़ता है धना आये तो भी ठीके नहीं आये तो कोई बात नहीं है ये परमहंस, प्रबत्ति के संत लोगों की गति है, तब भगवान को आना पड़ता है, जब प्रभू की सरन में लगोगे, जब भगवान की तरफ लग गए तो भगवान का काम है, भगवान कार्य करते हैं, लेकिन लगने के लिए प्रयास करना पड़ता है,